अभी कुछ समय पहले आप लोगों ने सुना होगा कि दिल्ली में एक छात्तरा के उपर तेजाब फेका गया था और जब उसे गरफतार किया गया तेजाब फेकने वाले को तो उसने बताया कि उसने ओनलाइन तेजाब को खरीदा था उसके बाद एक पिलान बनाया था तो सबसे बड़ा सबाल एक उठता है क्या ओनलाइन तेजाब बेंचना कानूनी है और इसके लिए कानून क्या कहता है और सुप्रिंग कोट ने इस पर एक फैसला भी दिया था उस फैसला के बारे में भी जानना चाहिए आपको तो इसके बारे में एक सामान जानकारी हम लोग देख लेते हैं इस कानून के बारे में और दिल्ली को अगर आप लोग देखें तो हमारी राजदानी है और आप सभी जानते हैं कि अर्वेंद के जीवाल यहां की मुखमंत्री हैं क्योंकि केंदर सासित पिदेश है आपका नई दिल्ली इसकी रादधानी है बिधान सभा में 70 सीटे हैं राज्य सभा में आपकी 3 सीटे हैं लोग सभा में 7 सीटे देखने को मिलेंगी कहां दिल्ली में और उसके बाद आप देखें कि इस मामले में महला और मानायदिकार आयोग ने online तेजाब बिक्री के लिए company को notice भी जारी किया है जो companyya ये online तेजाब बैंचती हैं, महला आयोग की तरफ से और मानायदिकार आयोग की तरफ से एक notice भी भेजा गया है अगर देखे महला आयोक की हम लोग बात करें National Commission for Women तो इसकी स्थाफना 1992 में हुई थी नई दिल्ली में हेड़कॉर्टर देखने को मिलेगा जैन्ती पटनाइक्स की पहली अध्यक्षिती और ये महलाओं के अधिकारों के लिए लड़ता है ये संगटन काम करता है वही मानव अधिकार आयोक की बात करें तो ये मानव सभी लोगों की अधिकारों की बात करता है और National Human Rights Commission of India की बात करें तो इसकी स्थाफना बारे एक्टूबर 1993 में हुई थी नई दिल्ली में हेड़कॉर्टर देखने को मिलेगा रंगनात मिसरा पहले इसके अध्यक्ष थे और अगर आप लोग किसी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तब इस तरह की संगटनों के बारे में एक सामान जानकारी रखा करिएगा और अब ये सूचने बाला भी सह है कि जब देश में पहले से कानून इतना सक्त है तो फिर ऑनलाइन कंपिनियों से किसी भी वेक्टी को तेजाब मिल कैसे जाता है और अभी तक इस तरह की विक्री पर इसके पहले एक्जन क्यों नहीं लिया गया क्या इस तरह की हास्ते का इंतजार किया जा रहा था वैसे हमारे देश में आप देखते हैं कि नयाय बेवस्ता और जो कानून है इसी तरह की आप लोग धील मिल रहते हैं आप देखते हैं कि जब तक वो घटना ना हो जाए तब तक ना तो हमारी पुलिस बेवस्ता जाकती है ना ही आप देखे नयाय पाली का जाकती है देश में तेजाब विक्री से संबंदी तगय कानून की बात करें तो दरसल 2013 में सुप्रिंग कोट ने लक्षमी बना भारसंग बात का नेड़ा सुनाते हुए एसिड की विक्री के लिए कुछ नियम तै किये थे और यहाँ सुप्रिंग कोट की बात हो रही है कैंद सरकार और राज्य सरकार को इस नियम के पालन के लिए निर्देस्ट भी दिये गए थे और सुप्रिंग कोट की निर्देसों को अंगे बढ़ाते हुए भारस सरकार ने एक परामर्स जारी किया था और इस परामर्स में तेजाब विक्री को रोकने के लिए और पीडितों के पुनरवास के लिए सभी राज्यों और केंदसाथे पिदेसों को सला भी दी गई थी और कहा गया था कि तेजाब से होने वाले हमलों में कमी लाई जाए और पीडितों के उपचार की विस्था की जाए और साथी तेजाब हमले के पीडितों के पुर्नरवास के लिए तरभावी कदम उठाए जाए सोपरिंग कोट ने तेजाब विक्री के जो मानक बनाए थी वो क्या क्या मानक हैं इनने भी आप लोग देख लीजेगा इसमें सबसे पहले तो अगर आप देखी किसी को तेजाब बेंचना है तो उसके लिए लैसंस लेना होला बिना लैसंस के तेजाब नहीं बेंचा जा सकता है और लैसंस के बाद भी तेजाब को एक सीमित मात्रा में ही बेंचा जा सकता है अगर दुकानदार मानक से जांदा तेजाब रखेगा तो उसके खलाब कानूनी कारवाई की जा सकती है तेजाब जिसे खरीदना है उसकी IU 18 से कम नहीं होनी चाहिए और तेजाब खरीदने वालों को दुकानदार के पास उसका पहचानपत जमा कराना होता है साथी वे तेजाब खरीदने का कारण भी लिखवाएगा वाँ यानि कि जिसे तेजाब खरीदना है तो उसे अपना पहचानपत जमा करना होगा और तेजाब किसलिए खरीद रहा है वो भी लिखवाना होगा से और विक्रिता को 15 दिनों की भीतर SDM की हाँ अपने एसेड के स्टॉक को बताना होगा और इन नीमों का उलगन करने बालों को 50,000 रुपा 50,000 का जुर्वाना भर ना पड़ेगा लेकिर आप देखें जो नियम तय किए गए हैं इन्हें कोई दुकानदार नहीं मानता होगा कोई ना तो आप देखेंगे डोकुमेंट जमा करता होगा पहचानबत और नहीं आप देखेंगे उससे कारण पूछता हुआ कि किसलिए आप एसेड खरीद रहे हैं अगर तेजाब बिक्री से सम्मधित कानून की बात करें तो तेजाब बिक्री राज सरकार की छित्त अदिकार का बिसा है सादवी अनुसूची आप लोग सुनते ना तो राज्ज सूची का बिसा है यानि कि इस पर कानून राज्ज सरकारी ही बना सकती है पॉआजज़न एक्ट 1919 के तहट राज्ज सरकारों को धाराच छह की तहट सजा को बढ़ाने और जुर्बाना लगाने का भी अधिकार है और इसके साथी पुलिस और लोग विवस्ता भी राज्य का बिसे है तो इस कानून का पालन करवाने का भी अधिकार राज्य को ही है और इसलिए तेजा विक्री के लिए उठाए जाने वाले कदम भी राज्य सरकार की ही दायरे में आते हैं और भाहुसे राज्यों ने इसकी विक्री के लिए कानून भी बनाये हुए हैं एक उभोक्ता सरक्षन अधिनियम भी आप लोग सुनते हैं और इसमें आप देखेंगे कि इसकी 2019 की धारा 2.9 के तहत उभोक्ता अधिकार सुरक्षा का अधिकार भी सामिल है और इसकी बस्तूओं उत्पादों या सेवाओं की विक्राई के खिलाब रापते हैं जो जीवन और संपत्ती के लिए खतर नाको उभोक्ता सरक्षन अधिनियम पूरे देश में लागो होता है इसलिए एसेड की विक्री के खिलाब भी या अधिकार देश की पबलिक को मिला हुआ है अगर ओनलाइन विक्री की बात करें तो उभोक्ता सरक्षन इकॉमर्स नियम 2020 की धारत 4-3 के अनुसार कोई भी एकॉमर्स यूनिट किसी भी तरह का ऐसा अनुचित ब्यापार बेवहर्म नहीं कर सकती है जो देशित में ना हो अब आप देखे कौन से कानून के तहत ओनलाइन कंपनियों पर कारवाही की जा सकती है तो चुकि ओनलाइन कंपनियों पूरे देश में ब्यापार कर सकती है और इसलिए इन पर ओभोकता सरक्षन कानून के तहत कारवाही की जाएगी और इसी कानून का प्रियूक करते हुए केंद्री ओभोकता सरक्षन पराधिकर ने ओनलाइन कंपनियों को नोटिस भी जारी किया है तो ये कहानी है पूरी आप देखे कानून क्या कहता है सुपरिंग कोट क्या कहता है और वाकी लागून नीचे जमीन इस तर पर क्या लागू होता है ये आप लोग देखते रहते हैं ठीक है?